Saudi Arab के वीज़ा के लिए अगर आपका बायोमेट्रिक हो गया है तो आप ई वीज़ा कैसे निकाल सकते हैं। देखिए अभी एक नियम ये लगा है कि पहले क्या होता था कि पासपोर्ट पे वीज़ा स्टिक होके आता था, अब वो सिस्टम ख़त्म हो गया। अभी क्या है, जो है पासपोर्ट पे कोई भी वीज़ा आपका सटा हुआ नहीं रहेगा। पासपोर्ट जब आपका बायोमेट्रिक होके कुरियर से आएगा या आप पिक कर लेंगे तो पासपोर्ट के ऊपर ही एक बार कोड रहेगा, वही के नीचे आपको एक नंबर लिखा हुआ रहेगा, ई से स्टार्ट होगा, वही आपका वीज़ा नंबर हो गया, ठीक है। तो इस वीज़ा नंबर से आप अपना ई वीज़ा कैसे निकाल सकते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा कैसे निकाल सकते हैं, आज इस वीडियो में देखने वाले हैं। और अगर पासपोर्ट नहीं आया है फिर भी आप निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, तो पहले आपको वीज़ा नंबर पता करना होगा Paasport number से। तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि Paasport number से आपको वीज़ा नंबर कैसे पता करना है, मतलब कैसे निकालना है। तो वो वीडियो जाके देख लीजिएगा अगर आपका पासपोर्ट नहीं आया। जैसे देखिए मेरा यहाँ पे पासपोर्ट आ चुका है, जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया कि पासपोर्ट मेरा आ चुका है, उसमें कोई भी वीज़ा साटा हुआ नहीं है, मतलब स्टिक किया हुआ नहीं है। तो अभी हम वीज़ा से इस टाइप का वीज़ा कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे वीज़ा आप देख रहे हैं, यही वीज़ा पासपोर्ट पे स्टंप होके आता था जो अब नहीं आ रहा है। इसको एक कॉपी रख लेना चाहिए आने के टाइम, हो सकता है ज़रूरत पड़ जाए। तो ये वीज़ा कैसे देखेंगे, जैसा कि देख पा रहे हैं आप यहाँ पे वीज़ा लिखा हुआ भी है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं तो इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं, हर अपडेट मैं दे रहा हूँ यहाँ पर वीज़ा के बारे में, जो भी Saudi Arabia का वीज़ा सिस्टम चेंज हुआ है हर अपडेट मैं दे रहा हूँ। अगर आपको फिर भी कोई परेशानी आ रही है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूँ। तो यहाँ पर हम ई वीज़ा कैसे निकाल सकते हैं, तो चलिए करते हैं वीडियो को।
तो सबसे पहले मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र में आना है, उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है वीज़ा। देखिए ये वाला visa platform visa dot mofa dot G O V dot S A, ये वाला सर्च करना है, ठीक है। सर्च करने के बाद क्या होगा, इसको क्लिक करेंगे। अब देखिए डायरेक्ट जो है इस साइट पे पहुंच जाएंगे आप। तो हो सकता है आपका यहाँ पे अरबिक में हो, तो ये वाला डॉट यहाँ पे, सॉरी ये वाला लाइन जो है इसको क्लिक करिएगा तो यहाँ पे लैंग्वेज देखिए अरबिक और इंग्लिश का ही है, जहाँ पे अरबी लिखा वहाँ पे इंग्लिश आ जाएगा, ठीक है। तो इंग्लिश कर लीजिएगा, मैंने इंग्लिश में ही सर्च किया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, नीचे जाना है। देखिए नीचे जाएंगे, उसके बाद देखिए यहाँ पर इस तरह का एक फॉर्म आएगा, इसको फिल करना है। तो देखिए यहाँ पे एकदम अच्छे से समझिए, उसके बाद आप सर्च करिए, ऐसा नहीं कि जाते के साथ एकदम स्टार्ट कर दीजिए, पहले अच्छे से समझ लीजिए। तो देखिए यहाँ पर इंक्वायरी फॉर अप्लाइड रिक्वेस्ट यहाँ पर आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है एप्लीकेशन नंबर, इसको क्लिक करिएगा तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन है आपको, application number, visa documents number, visa application number, ठीक है। तो अगर एप्लीकेशन नंबर पे रहने देंगे तो यहाँ पर आपका इकामा और एप्लीकेशन नंबर डालना होगा और ये वाला कैप्चा यहाँ फिर करके सर्च कर लेंगे। तो अब आपका पासपोर्ट आ गया है या फिर आपने वीज़ा नंबर आपको पता हो गया है। अगर वीज़ा नंबर नहीं पता तो आप जाके नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, एक वीडियो बनाया है Paasport number से वीज़ा नंबर कैसे पता कर सकते हैं, उस पर बनाया वीडियो, ठीक है, वो जाके देख लीजिएगा।
तो यहाँ पर हम सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं visa application number, ठीक है। आप देखते जाइए वीडियो को एकदम लास्ट तक बने रहिए। एकदम वीज़ा आपको जो है ना ई वीज़ा जो अभी निकल रहा है Saudi Arabia का, वो आप प्रिंट आउट कर लेंगे यहाँ से, मोबाइल से ही मैं सारा चीज़ बताऊंगा। तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर, अब देखिए यहाँ पर Paasport number, अभी जिसका इकामा है उसका इकामा डालने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे Paasport number यानी जिस बंदे का देख रहे हैं उस बंदे का Paasport number. अभी देखिए हम यहाँ पर दिखाते हैं, अपने बच्ची का दिखाते हैं, जो मैं अभी आपको पता है कि मैंने अपनी फैमिली और बच्ची का जो है वीज़ा लगवाया है, तो मैं अपने बच्ची का दिखाता हूँ यहाँ पर। यहाँ पर सबसे पहले visa application number select करना है, एप्लीकेशन नंबर जो कि आपको मिलेगा पासपोर्ट के ऊपर, या फिर आप नीचे वाले वीडियो देखेंगे जाके तो उसमें जो है कैसे Paasport number से वीज़ा नंबर निकालना है ये वाला, वो भी जाके आप देख सकते हैं वहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे Paasport number, उसके बाद ये कैप्चा यहाँ फिल करेंगे, उसके बाद सर्च पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे, अब देखिए ये वाला जो आपके सामने खुल के आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे वीज़ा, यहाँ पे फोटो लगा हुआ है, वीज़ा नंबर लिखा हुआ है, वैलिड कब से कब तक है। देखिए यहाँ पे 2023 से 2024 मैंने एक साल के लिए लगाया है। Duration of stay 90 days इस तरह का लिखा हुआ, फैमिली विजिट, अब पूरा डिटेल आ जाएगा, ठीक है।